हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में लोग बात करने वाले WPL के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है Mumbai Indians versus Royal Challengers Bangalore, इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच शाम को साढ़े सात बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है ब्रेबॉर्न स्टेडियम मुंबई। दोस्तों WPL बहुत बढ़िया तरीके से स्टार्ट हुआ है। दो मैचेस पहले दो मैचेस में 200 प्लस रन बने और जो थर्ड मैच था उसमें क्या ही चेस हुआ, क्या अलग टाइप का चेस हुआ। तो इंटरेस्टिंग अब अब तक ये तीनों मैचेस रहे हैं। बहुत अच्छा स्टार्ट WPL को मिला है और ये बहुत बड़ा मैच है। RCB वर्सेस MI मान के चलो कि ये बहुत बड़ा मैच माना जाएगा पूरे टूर्नामेंट के हिसाब से WPL में, बिकॉज दोनों टीम सॉलिड है, दोनों टीमों का ऑलरेडी एक बहुत बड़ा फैन बेस है, तो बहुत इंटरेस्टिंग ये मैच रहने वाला है। डिटेल डिटेल में हम लोग बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपको करना कि आपको Telegram Channel से ज्वाइन होना है। क्यों ज्वाइन होना है दोस्तों? बिकॉज इसी चैनल पे आपको फाइनल टीम्स मिलती है सारे मैचेस की, सिर्फ WPL की नहीं तो बाकी भी जो इंटरनेशनल मैचेस चल रहे या फिर बाकी लीग्स चल रहे उनकी भी आपको फाइनल टीम्स Telegram Channel पे रेगुलरली मिलती है, तो जरूर ज्वाइन हो जाना। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। ओके, बढ़ते आगे बात करते हैं सबसे पहले हम लोग पिच रिपोर्ट के बारे में। तो एक मैच ऑलरेडी ब्रेबॉर्न में हो चुका है जो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर का हुआ था, और दिल्ली ने 223 रन बना दिए थे आरसीबी के सामने, 223 रन, सिर्फ दो विकेट गिरे थे, ठीक है। और आरसीबी 163 ही बना पाई थी आठ विकेट के नुकसान पे, जिसमें एट विकेट स्पिनर्स को, दो विकेट पेसर्स को। पिच बहुत सॉलिड थी बैटिंग करने के लिए और मुझे लगता है ऐसा ही कुछ आपको इस मैच में भी देखने को मिला। वो डे मैच था और ये नाइट मैच है तो पिच और भी बेटर रहेगी, ड्यू आएगी तो सेकंड इनिंग में बैटिंग करना और ईजी हो जाएगा, बट इंटरेस्टिंग रहेगा और दोनों टीम सॉलिड है तो मैच मजेदार होने वाला है, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बारे में। तो कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रही थी पिछले मैच में, ठीक है। क्या चेंजेस होंगे? आई डोंट थिंक कि मुझे लगता है कि कोई चेंज यहाँ पे नहीं होना चाहिए। सेम प्लेइंग इलेवन के साथ ये लोग जाएंगे मोस्ट लाइकली। I know कि फर्स्ट मैच ये लोग हारे हैं, फिर भी चेंजेस ज़्यादा होने की कोई मुझे ज़्यादा चांसेस नहीं लग रहे हैं। हाँ, जो Indian players है कनिका आहूजा, ऐश शोभना, सहाना पवार, यहाँ पे टीम सोच सकती है चेंजेस करने की। ये तो तीन प्लेयर्स है, यहाँ पे प्लेयर्स चेंजेस हो सकते हैं, बाकी जगह पे मुझे नहीं लगता कोई भी चेंज होगा। ओके, बढ़ते आगे बात करते हैं हुआ क्या फर्स्ट मैच में, किसने क्या किया। तो स्मृति मंधाना ने 35 रन की पारी खेली थी 23 बॉल में, डिवाइन ने 14 बनाए थे 11 बॉल में, एक ओवर में 20 रन दिए थे। पेरी ने 31 की अच्छी पारी खेली थी, थ्री ओवर में 29 रन दिए थे। दिशा कसाट नाइन रन बनाए थे सिर्फ। हेदर नाइट ने 34 की अच्छी पारी खेली थी, प्लस दो विकेट्स भी निकाली, थ्री ओवर में 40 रन देके। ऋचा घोष सिर्फ दो रन बना पाई थी, कनिका ओझा ने पहले ही बॉल पे आउट हुई थी। और आशा शोभाना ने टू ओवर में 29 रन दिए थे। प्रीति बॉस को फोर ओवर में 35 रन पड़े थे। मेगन स्कट ने 30 रन की पारी खेली थी 19 बॉल में not out, but four over में 45 रन इनको पड़े थे। और रेणुका सिंह को थ्री ओवर में 24 रन बने थे। तो ओवरऑल अगर देखोगे तो उतना कुछ खास परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला था और इसी इसी वजह से वन साइड टीम हार गई थी। स्पेशली बॉलिंग सेक्शन में बहुत डिसअपॉइंटिंग परफॉर्मेंस देखने को मिला था। स्मृति मंधाना, एलिस पेरी ने जरूर रन बनाए थे, हेदर नाइट ने जरूर रन बनाए थे, बट इनफ नहीं थे, थर्टी ऑड्स रन और नॉट इनफ, बिकॉज सामने वाली टीम ने दो सौ बाईस तेईस रन अगर आपको मतलब बना के दिए हो तो मतलब एक बड़ी पारी की जरूरत डेफिनेटली होती है, वो देखने को नहीं मिली, ठीक है। बढ़ते आगे बात करते हैं कि ओवरऑल स्टैट्स, इनका रिसेंट फॉर्म आप लोग देख के चलो, बिकॉज एक मैच है तो किसी को जज नहीं कर सकते हो। डिवाइन का फॉर्म खराब चल रहा है, बट पीछे से इतनी अच्छी बैटिंग करने के लिए कि ये इनका फॉर्म रिटर्न आ सकता है। पेरिस, स्मृति मंधाना, हैदर नाइट तीनों का फॉर्म अच्छा है, ऋचा घोष चारों का फॉर्म अच्छा है, तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। दिशा कसाट डिसेंट प्लेयर है और इन्होंने जो domestic senior women's T twenty trophy हुई थी उसमें सबसे ज़्यादा रन बनाए थे एट मैचेस में थ्री हंड्रेड रन, और इसी वजह से इनको खेलने का मौका मिल रहा है, तो इनका थोड़ा नोट करके चलनी आपके लिए ग्रैंड लीग में गेम चेंजेस रहेगी, ठीक है। बाकी मेरे हिसाब से अभी पूनम खेमनार नहीं खेलती पिछले मैच में, इस मैच में भी नहीं खेलेगी। आशा शोभाना जो right arm leg break spinner है, जिन्होंने छह विकेट्स निकाली थी वुमेन्स टी ट्वेंटी ट्रॉफी में, छह विकेट, तो इनका नोट करके चलना। इसके अलावा मेगन स्कट, रेणुका सिंह ठाकुर वैसे भी इंपॉर्टेंट रहेगी। डैनवेन निकक इनके पास है, ऑलराउंडर है, बट आई डोंट थिंक कि ये लोग इतने जल्दी सोफी डिवाइन को ड्रॉप करेंगे, तो खेलने का चांस कम ही बनेगा। बाकी प्रीति बॉस पिछले मैच में भी खेली थी। कोमन झंझड़ इनके पास एक अच्छी लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलर है, बट वही दिक्कत है कि किसे किसे खिलाए, ठीक है। दोस्तों बात करते हैं मुंबई इंडियंस की, तो कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रही थी पिछले मैच में, और मुझे लगता है कि ये लोग सेम प्लेइंग इलेवन के साथ जाएंगे, कोई जरूरत ही नहीं भाई, जिस तरीके से उन्होंने डोमिनेट किया था फर्स्ट मैच में, ये लोग कोई चेंज नहीं करने वाले। बहुत सॉलिड टीम है, बॉलिंग अच्छी है, बैटिंग बहुत तगड़ी है। यास्तिका भाटिया, उसके बाद Hayley Matthews openers, Nat Sciver, Harmanpreet Kaur, Amelia Kerr, Amanjot Kaur जो इनके लिए एक्स्ट्रा बैटर है, पूजा वस्त्रकर को नंबर छह में प्रमोट करेंगे बड़े शॉट्स के लिए, ईशी वोंग को प्रमोट करेंगे बड़े शॉट्स के लिए, हुमायरा काजिन के पास है डो, डोमेस्टिक प्लेयर, और साइका इशाक ने क्या क्वालिटी बॉलिंग करी थी पिछले मैच में। बॉलिंग ऑप्शंस की कोई कमी नहीं है, हेली मैथ्यूज, नेट सीवर दोनों बॉलिंग करते हैं, अमिलिया केर थर्ड बॉलर, तो ये तीन इनके पास ऑलराउंडर्स ही मिल जाते हैं जो रेगुलर बॉलिंग आपको करते हुए दिखेंगे, और ये बाकी मेन बॉलर्स तो इनके पास है ही, तो इनके पास बॉलिंग ऑप्शन भी बहुत सारे हैं, बहुत सॉलिड ये टीम लग रही है, ठीक है। हुआ क्या पिछले मैच में, तो यास्तिका भाटिया स्ट्रगल किया थे, आठ बॉल खेली, एक ही रन बना पाई, बट प्लेयर अच्छी है, कमबैक कर सकती है। हेली मैथ्यूज ने सैंतालीस की जबरदस्त पारी खेली थी, एक ही और बॉलिंग मिली थी बिकॉज जरूरत पड़ी नहीं थी, बट सैंतालीस की बहुत तगड़ी पारी थी। सीवर ने सिर्फ तेईस रन बनाए थे, बट आई थिंक चार से पांच फोर्स उसमें लगाए थे और दो विकेट पावर प्ले में विकेट निकाली थी। फर्स्ट ओवर इन्होंने ही डाला था, दो ओवर पावर प्ले में डाले थे और दो विकेट ले गई थी। हरमनप्रीत कौर क्या ही बैटिंग करी, sixty five run in thirty balls only, ठीक है, थर्टी बॉल्स में जबरदस्त बैटिंग। देन अमिलिया केर ने ट्वेंटी फोर बॉल में फोर्टी फाइव की पारी खेली एंड देन फिर दो विकेट्स एक ही ओवर में निकाल लिए थे। तो टॉप फोर ने बहुत अच्छा किया, यास्तिका भाटिया कुछ खास नहीं कर पाई, बट बाकी ये चारों ने बहुत अच्छा किया था। अमनजोत कौर को बैटिंग नहीं मिली बिकॉज छह नंबर पर पूजा वस्त्राकर प्रमोट हुई, जिन्होंने आठ बॉल में पंद्रह रन बनाए और दो ओवर में नौ रन दिए। ईशी ओम को प्रमोट किया, फिर एक ही बॉल खेलने का मौका मिला, उन्होंने पहली बॉल पे सिक्स लगा दिया और फिर थ्री ओवर में सेवन रन देके एक विकेट भी निकाला था। गन पेसर है, वन ट्वेंटी प्लस डालती है। हुमैरा काजी बैटिंग नहीं मिली, जिंतेमनी कलिता दो ओवर डाले थे और साइका ईशा क्या बॉलिंग करी, थ्री पॉइंट वन ओवर में इलेवन रन देके फोर विकेट्स निकाली, जिसमें एक मेडन ओवर भी था और एक अच्छी बैटिंग विकेट पे। तो solid batting performance, solid bowling performance देखने को मिला था फ्रॉम मुंबई इंडियंस। तो ये मैच भी बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाला है, ठीक है।
बढ़ते आगे बात करते हैं इनके ओवरऑल स्टैट्स आप लोग यहाँ पे देख के चलो, ठीक है, बिकॉज एक मैच से तो किसी को आप जज नहीं कर सकते हो, ठीक है, बट इनकी जो बैटिंग है बहुत सॉलिड लग रही है और जो बहुत अच्छे फॉर्म में लग रही है, ठीक है, एंड बॉलिंग भी इनके फॉर्म में है ही, तो ये नोट करके चलना। ओके दोस्तों बात करते हैं प्लेयर बैटल्स की, तो यास्तिका भाटिया, यास्तिका भाटिया ने ज़्यादा वैसे तो कुछ खेला नहीं है, बट हाँ डिवाइन के सामने एक बार आउट हो चुकी है वनडे क्रिकेट में। बाकी स्कर्ट और एलिस पेरी के चार और पाँच ही बॉल खेले हुए। हेली मैथ्यूज, मेगन स्कर्ट इनको आउट कर चुकी है तीन बार 55 बॉल में, इंटरेस्टिंग रहेगा ये पावर प्ले में। एलिस पेरी इनको दो बार आउट कर चुके हैं 64 बॉल में सिर्फ 55 रन देखे। डिवाइन भी इनको एक बार आउट कर चुके हैं, रेणुका सिंह ठाकुर इनको एक बार आउट कर चुकी है, डैन निकक ने एक बार आउट किया, हेदर नाइट ने कभी आउट नहीं किया। Amelia Kerr, Megan Schutt out कर चुकी है, इनको टोटल पांच बार 42 बॉल में 35 रन देखे, बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा। एलिस पेरी भी दो बार आउट कर चुकी है, ठीक है। फिर बात करते हैं नेट सीवर की, तो एलिस पेरी ने नेट सीवर को टोटल बा, पांच बार आउट किया हुआ है, 95 बॉल में 113 रन देके। डिवाइन भी तीन बार आउट कर चुकी है, डैन निकक ने दो बार आउट किया है, मेगन स्कट ने एक बार आउट किया 70 बॉल में सिर्फ 55 रन देके, तो डोमिनेट किया मेगन स्कट ने। रेणुका सिंह ने कभी आउट नहीं किया, हेदर नाइट ने कभी आउट नहीं किया। हरमनप्रीत कौर, एलिस पेरी आउट कर चुके, टोटल इनको पांच बार 87 बॉल में सिर्फ 68 रन देके। मेगन स्कट आउट कर चुके इनको तीन बार। डिवाइन ने एक बार आउट किया हुआ है 31 बॉल में 51 रन देके। डैन निकक ने एक बार आउट किया 80 रन देके, और हेदर नाइट एक बार आउट इनको कर चुके, ठीक है। तो Ellyse Perry, Megan Schutt actually उन्होंने डोमिनेट किया हुआ है ये जो जो मेन मेन बैटर्स हैं इनके सामने, तो ये दोनों पेसर्स ना बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है आरसीबी के लिए, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग आरसीबी के बैटर्स के, तो स्मृति मंधाना, स्मृति मंधाना को आउट किया नेट सीवर ने टोटल पांच बार 74 बॉल में 99 रन देखे, इंटरेस्टिंग रहेगा ये पावर प्ले में। हेली मैथ्यूज भी तीन बार आउट कर चुके हैं, so left hand batter Smriti Mandhana, off break spinner Hayley Matthews, तो ये दोनों आपको पावर प्ले में मिल जाएंगे। अमेलिया केर एक बार आउट कर चुकी है और हरमनप्रीत कौर भी एक बार आउट कर चुकी है। सोफी डिवाइन, नेट सीवर ने इनको टोटल पांच बार आउट किया हुआ है, बट 68 बॉल में 106 रन भी दिए हैं। हेली मैथ्यूज दो बार आउट कर चुके हैं, 92 रन देके। अमेलिया केर इनको एक बार आउट कर चुकी है, ठीक है। उसके बाद बात करें एलिस पेरी की, तो नेट सीवर ने इनको तीन बार आउट किया, 90 बॉल में सिर्फ 76 रन देके। अमीलिया केर तीन बार आउट कर चुकी है, 50 बॉल में सिर्फ 42 रन देके, तो इनका रोल रहेगा स्पेशली अमीलिया केर, ठीक है। बाकी हेली मैथ्यूज के सामने बहुत रन बनाए, कभी आउट नहीं हुई, और हरमनप्रीत कौर के सामने कभी आउट नहीं हुई। हेदर नाइट, हेली हेली मैथ्यूज इनको एक बार आउट कर चुकी है, 37 बॉल में 56 रन देके। अमीलिया केर ने एक बार आउट किया, 49 बॉल में 50 रन देके, और किसी ने कभी आउट नहीं किया। ऋचा घोष को हरमन दो बार आउट कर चुके हैं, ठीक है, डोमेस्टिक में, और नेट सीवर इनको एक बार आउट कर चुके हैं, ठीक है, और किसी ने अब तक आउट नहीं किया। तो कुछ इंटरेस्टिंग प्लेयर बैटल्स थे, जैसे Smriti Mandhana versus Nat Sciver, Hayley Matthews, Sophie Devine versus Nat Sciver और Ellyse Perry versus Sciver plus Amelia Kerr. तो ये जो इंटरेस्टिंग प्लेयर बैटल्स रहेंगे ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनको आप थोड़ा सा नोट करके चलना।
सो दोस्तों बनाते हैं स्मॉल लीग टीम। विकेट के बाद सेक्शन में आपको मिलते हैं ऋचा घोष, यास्तिका भाटिया, ठीक है। दोनों ऑब्वियसली खेलेंगे, यास्तिका ओपन करेगी, ऋचा घोष फ्लोर ऑर्डर में आएगी। मैं ऋचा घोष के साथ ही हूँ डेफिनेटली, because जिस तरीके से वो बैटिंग कर रही है बहुत तगड़ा फॉर्म में। यास्तिका थोड़ा सा स्ट्रगल कर रही थी पिछले मैच में, बट ग्रैंड लीग के लिए बहुत सॉलिड पिक है, ठीक है। चलते बैटिंग सेक्शन में, जहाँ पे हरमन, स्मृति मंधाना बहुत are top quality players from India, ठीक है, बेस्ट प्लेयर फ्रॉम इंडिया। दोनों टीम के कैप्टन भी है, दोनों कंसिस्टेंट भी है, दोनों को मैंने अपनी टीम में पिक कर लिया है। इसके अलावा देखो यहाँ पे आपको दो प्लेयर्स मिलती है बैटिंग में, और हेदर नाइट और सोफी डिवाइन। सोफी डिवाइन करती है ओपन, हेदर नाइट आएगी नंबर पाँच नंबर छः पे। पिछले मैच में नंबर छः पे आई थी, मुझे लगता है इस मैच में थोड़ा नंबर पाँच पे या फिर नंबर चार पे भी आ सकती है। प्लस पिछले मैच में तीन और बॉलिंग भी करी थी, तो ये थोड़ा नोट करके चलना। सोफी डिवाइन ओपन करती, एक ही और बॉलिंग करी थी, बट यार फॉर्म बहुत खराब चल रहा है, हम लोग बहुत बार बात कर चुके हैं, तो इन दोनों में से कोई एक उठाना है। तो मोस्टली पब्लिक हेदर नाइट को ले रही है, बट सोफी डिवाइन कैन वो एक आपके लिए मिरेकल कर सकती है because solid player है, तो इनका थोड़ा नोट करके चलना, ठीक है। बाकी मैं कोई और रिकमेंड नहीं करूंगा। हाँ, दिशा कसाट जो नंबर चार पे आई थी लास्ट मैच में, उनको आप ट्राई कर सकते हो, बहुत तगड़े फॉर्म में है, इनको ग्रैंड लीग जरूर ट्राई करना, ठीक है। चलते ऑलराउंडर सेक्शन में, जहाँ पे नेट से और Amelia Kerr, Hayley Matthews, S Ellyse Perry, all four are very important picks. चारों रेगुलर बॉलिंग रेगुलर बैटिंग करने वाले हैं, तो चारों को मैंने अपनी टीम में पिक कर लिया है, ठीक है। इसके अलावा डैनविन निकक नहीं खेलेगी, बाकी और कोई मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूंगा। अगर यहाँ पे आशा को ट्राई करना है जो right arm leg break spinner, इनको आप लोग ग्रैंड लीग में ट्राई करो, अच्छी स्पिनर है, गेम चेंजर बन सकती है। बाकी के आहूजा, हुजायरा काजी, इन्होंने कुछ हुमायरा काजी इन्होंने कुछ खास पिछले मैच में किया नहीं था, सॉरी माफ करना। चलते बॉलिंग सेक्शन में, मेगन स्कट, साइका इशाक, दोनों इंपॉर्टेंट पिक्स मेरे हिसाब से। साइका इशाक ने जिस तरीके से पिछले मैच में बॉलिंग करी थी और मेगन स्कट को विकेट तो नहीं मिली, बट बैटिंग में आके इन्होंने करीबन थर्टी रन बना दिए थे, तो वो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ऐड हो जाता है। बाकी बॉलिंग तो रेगुलरली अच्छा करती है और कंसिस्टेंटली विकेट्स निकालती है, तो वो टीम में होनी चाहिए। विथ न्यू बॉल डालती है, डेथ में डालती है, तो इंपॉर्टेंट पिक बन जाती है। तो ये दोनों प्लेयर्स मैंने अपनी टीम में ले ली है। अब हम क्या करेंगे, हमें दो प्लेयर्स और पिक करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शंस में देखो, इशी वोंग है, रेणुका सिंह ठाकुर है, पूजा वस्त्रकर है, ठीक है। तीन क्वालिटी बॉलर्स है, तीनों पेसर्स है। पूजा वस्त्रकर आपको बैटिंग भी देने वाली है, ठीक है। ईशी वोंग ने पिछले मैच में बॉलिंग तगड़ी करी थी, वन ट्वेंटी पे डालते। रेणुका सिंह का पिछले मैच कुछ खास रहा नहीं था। मैं इन तीनों में से कोई एक प्लेयर उठा रहा हूँ जो मैं पूजा वस्त्रकर को ले रहा हूँ। क्यों? Because just कि ये बैटिंग अच्छी कर लेती है, तो वहाँ पे बैटिंग में थोड़ा कहीं ना कहीं कंट्रीब्यूशन आ जाता है और फील्डर भी अच्छी है, तो उस हिसाब से मैंने पूजा वस्त्रकर को लिया है। बाकी ईशी वोंग बेटर बॉलर है, विथ न्यू बॉल डालेगी और डेथ में थोड़े कम में बॉलिंग करने के chances, but with new ball तो जरूर डालेगी, तो वो थोड़ा सा नोट करके चलना ईशी वोंग का। बाकी आप रेणुका सिंह को लेना चाहो ले सकते हो, बाकी आपकी चॉइस है। और यहाँ पे जो स्पिनर है प्रीति बोस, उनको आप लोग ग्रैंड लीग में ट्राई करना। कलिता जो पेसर है राइट आर्म मीडियम, उनको आप लोग ग्रैंड लीग में ट्राई करना। अब फाइनल प्लेयर थोड़ा सा मैं कंफ्यूज था, ईशी वोंग या तो फिर ये दो बैटर्स में से कोई एक बैटर, हेदर नाइट और डिवाइन दोनों में से कोई एक बैटर। अभी के लिए मैं हेदर नाइट के साथ ही हूँ और कुछ इस तरीके से मैं अपनी फाइनल टीम बना रहा हूँ। ये अभी के लिए हम लोग preview बना लेते हैं, ये फाइनल टीम ने एक्चुअली फाइनल टीम तो ऑब्वियसली टॉस के बाद मिलेगी कि देखते क्या चेंजेस होते हैं दोनों टीमों के बीच में, तो हम लोग वहां पे फाइनल डिसीजंस लेंगे। बट अभी के लिए मेरे एनालिसिस के अकॉर्डिंग ये टीम बनती है। याद रखना हेदर नाइट, सोफी डिवाइन दोनों में से कोई एक लेना है और बॉलिंग सेक्शन में इशी वोंग, रेणुका सिंह ठाकुर और पूजा वस्त्रकर, इन तीनों में से कोई एक लेना है, ठीक है। तो ये आपका कॉल रहेगा। कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए सॉलिड ऑप्शंस अगेन अवेलेबल है, जैसे Amelia Kerr, Nat Sciver, Ellyse Perry, all three are very good options for captain vice captaincy because bowling batting दोनों में आपको देखने को मिल जाएगी। एक अच्छी बात यह है अमेलिया केर आपको हंड्रेड परसेंट चार ओवर देती है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट चार ओवर देती है, बट दिक्कत यह रहेगी कि बैटिंग ऑर्डर इनका थोड़ा नीचे रहेगा, ठीक है। नेट से और वन डाउन आएगी, बट कितने ओवर्स डालेगी इसके ऊपर डाउट है, बट पावर प्ले में पिछले मैच में स्टार्ट किया था, हो सकता है इस मैच में भी वो वही स्टार्ट करे, यही कुछ माइंडसेट रहेगा मुंबई इंडियंस का, ठीक है। एलिस पेरी है, पिछले मैच में तीन ओवर डाले थे और आई थी वन डाउन, तो ये थोड़ा नोट करके चलना। आइडियली मैं थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा सेफ लग रहा हूँ नेट सेवर और एलिस पेरी को कैप्टन वाइस कैप्टन से देने के लिए, बट अमेलिया केर क्या है पूरे चार ओवर डालती है और अच्छी स्पिनर है, तो उस हिसाब से अमेलिया केर एक सेफ ऑप्शन बन जाती है। मैं थोड़ा रिस्क ले रहा हूँ यहाँ पे नेट सेवर को कैप्टनसी और यहाँ पे एलिस पेरी को वाइस कैप्टनसी दे रहा हूँ। तो मैंने जो वन डाउन बैटिंग को आएंगे बैटर्स उनको ट्राई कर लिया है और दो दो ओवर बॉलिंग तो मेरे हिसाब से मिनिमम ये दोनों बॉलर्स कर ही देंगे, तो उस लॉजिक के साथ मैं कैप्टन वाइस कैप्टन से सीवर और एलिस पेरी के साथ हूँ, but Amelia Kerr is a more safer option, तो आप उनके साथ जा सकते हो। बाकी दो इंडिया के बड़े बैटर्स हरमनप्रीत कौर, स्मृति मंधाना, इनको भी grand league captain vice captain कर सकते हो, इवन स्मॉल लीग में भी कर सकते हो, और Hayley Matthews is also there जो आपको बॉलिंग भी करते हो दिखेगी इस मैच में, तो आप उनको भी कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। तो there is a many option in match जिसमें आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन से दे सकते हो। मैं अभी के लिए इन दोनों प्लेयर्स के साथ हूँ, ठीक है। फाइनल टीम आपको टॉस के बाद Telegram Channel पे मिलेगी, तो Telegram Channel से ज्वाइन हो जाओ। Telegram Channel के लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। Okay, thank you so much guys for watching.